हेलो दोस्तों, यदि आपके पूर्वजों की तिथि या फिर श्राद्ध का दिन एकादशी को है तो आपको क्या करना चाहिए? क्या वो तिथि द्वादशी को मनाना चाहिए या फिर एकादशी के दिन ही आपको भोजन तर्पण करना चाहिए? ये एक कन्फ्यूजन बना रहता है कईयों के मन में। तो चलिए ये कन्फ्यूजन को दूर करते हैं इस वीडियो से, और वीडियो को अंत तक देखते रहिए ताकि आपको सारी जानकारी प्राप्त हो सके। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, आपके पूर्वजों की तिथि एकादशी को है तो आपको एकादशी को ही तिथि पालन करना पड़ेगा, वो द्वादशी को तिथि पालन करने से नहीं होगा। आ, पर कुछ कुछ नियम आपको पालन करना पड़ेगा। तो सबसे पहला नियम यह है कि आप चावल या चावल से बनी चीज़ें उनको आ, उनके निमित्त ना दें, यानी ब्राह्मण को खिलाने के लिए ना दें। आ, वैसे तो हम चावल नहीं देते हैं ब्राह्मण भोजन में, पर चावल से बनी जो खीर आदि हम बनाते हैं वो भी हम उनको नहीं दे सकते हैं, उसमें दोष लगेगा। और दूसरी बात है कि आप यदि ब्राह्मण भोजन कराते हैं तो आप फलिहारी भोजन भी करा सकते हैं। पर एक बात है कि वो ब्राह्मण यदि वो ग्रहण करना चाहेंगे तभी वो आप दे सकते हैं। फलिहारी भोजन जो एकादशी का फलिहारी भोजन आप उनसे पूछ कर बना कर शुद्ध रूप से खिला सकते हैं। और यदि वो फलिहारी भोजन नहीं खाना चाहते हैं तो तीसरा उपाय ये कर सकते हैं, उनको फल मूल आदि और जो घर में दूध से कुछ मिठाई बना के और दूध, ये सब चीज़ें या फिर दही जो चीनी वाला मीठा दही उनको दे सकते हैं। इस प्रकार से आप जो एकादशी के दिन यदि आपके पूर्वजों की तिथि है तो इस प्रकार ब्राह्मण भोजन करा सकते हैं। और कईयों के घर में ऐसा भी देखा गया है कि एकादशी के दिन भी जो सात्विक भोजन यानी ब्राह्मण भोजन जो कराते हैं हम दूसरे तिथियों में, वही भोजन भी कराते हैं ब्राह्मण को, तो वो भी आप करा सकते हैं। पर आप उसमें चावल सम्मिलित ना करें, यानी चावल के जो चीज़ें हैं वो सम्मिलित ना करें, तो वो भी आप कर सकते हैं, उसमें कोई दोष नहीं लगता है। क्योंकि हम भी जब व्रत नहीं करते हैं तो हम भी सात्विक भोजन ग्रहण करते ही हैं। तो ये चौथा उपाय आप कर सकते हैं। पहला तीनों उपाय से यदि आपका काम नहीं बना है तो चौथा उपाय भी आप कर सकते हैं। इस तरह से आप यदि एकादशी के दिन पूर्वजों की तिथि है तो आप उसी दिन ही करें, उसको द्वादशी के दिन मत करिए। कोई भी बोले कि द्वादशी के दिन पालन करना चाहिए, वो कैसे संभव हो सकता है? क्योंकि उनके जो तिथि है वो एकादशी को है और हम उनके निमित्त द्वादशी को भोजन तर्पण कराएंगे, वो नहीं हो सकता है। तो ये इतना थी आपके लिए जानकारी। इस तरह की जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो चलिए नए जानकारी के साथ नए वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।